यहां पर जाएंगे डिवाइस में सफट फिर अपडेट में जाएंगे वहां पर आज आएगा आपको अगर नहीं आया तो काई एस तू.पडेट आया हुआ है मेरे मौडल F90M में तो चलो मैं आपको आज की इस वीडियो में ट्रिक बताता हूं यहां पर कौन को से ट्रिक है यह नहीं थे अब यहां पर आप लॉट टेक्स कर सकते हैं साइस बड़ा हो जाएगा टेक्स का तो यह आप कर सकते हैं इससे अगर आप कोई किसी को अगर टेक्स साइस बड़ा चाहिए तो वो बड़ा कर सकता है या फिर नॉर्मल रख सकते हो तो यहां पर बताता हूं यह अपने प्ले स्टोर से इंस्टाल किया है यहाँ पे जियो स्टोर से तो उसको आप सिंपल यहाँ पे ऑप्शन में जाके बाइर एपस के ओपर ही जाके वहां से आप उसको अंस्टाल कर सकते हैं यहाँ जो इन्पलूट अपसे उनको नहीं अनिस्टाल कर सकते हैं लेकिन जो काफी helpful है तीसरी की बात करें तो यहां पे आप जाएंगे परसनलिजेशन में वहां पे जाएंगे डिस्प्ले में डिस्प्ले में जाने के बाद यहां पे आपको आ जाएगा एटो कीबैड लॉक तो यह अगर आप इसको आफ करना हो चाते हो यहां पे जो स्टॉर का बटन आप दबा के रखते थे वो आप बंद हो जाएगा वो दबा के रखने पड़ने दबा के रखते थे और उसके बाद ही आपका स्क्रीन लॉक होती थी तो यहां पे आप बंद हो जाएगी स्क्रीन और किसी भी बटन को दबाएंगे तो आन हो जाएगी अपकी स्क्रीन तो का यहां पर आप जाएंगी, images में, images में जाने के बाद, यहां पर कोई भी select कर लीज़े, image, उसके बाद option में जाएंगे, option में जाने के बाद, यहां पर आपको आएगा, option, download image का, तो यह पहले नहीं था, अब यह भी आ चुका है, यहां पर update में, यहां पर simply आप, यहां पर image को download करें, उसके बाद यहां पर आप चले जाएं, image, यहां पर gallery में, gallery में जाने के बाद, यहां पर आप देख रहें, यहां पर phone की gallery में जाएंगे, gallery में जाने के बाद, यहां पर आपको, जो image है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी जो आपने डाउनलोड की थी काफी helpful है काफी लोगों को पहले नहीं था यह पता कैसे करना है डाउनलोड यह वो तो काफी helpful है अब तीसरी app के बात करें तो यहाँ पे आपको मैं बता दू यहाँ पे आपको view history अप पहले हिस्ट्री आप नहीं पता चलती थी कौन से आपने क्या देखा पहले तो यहाँ पे history का option भी आ चुका है जियो फोन में के browser में तो काफी यह भी काफी helpful है अगली trick के बात करें अगली जो नई चीज़ आई है काईज 2.5 में तो वो है यहाँ पे आपको यहाँ पे मैं आपको बताता जो हूँ यहाँ पे video में तो video का आप यहाँ पे देख लें यहाँ पे video को select कर लें उसके बाद यहाँ पे इसको open कर लें open करने के बाद view full screen में आप जैसे करेंगे उसके बाद इसको अगर आप यहाँ पे tilt करेंगे phone को तो यह automatically rotate हो जाएगी phone की screen तो यह भी काफी helpful ऐचाए है काफी यह पहले नहीं था काफी helpful है है यहां में आप svja by जाना पे आप कर सकते हूं यहां पर अपने दachen यहां पर अपड़skरों को से चत्र इककन है यहां में ज़े Бो ढगाreibt तो पहले पहले यहां पे जो Google Mapp थी उसमें यहां पे आपको वाई सच का Option नहीं था अब यहां पे वाई सच का भी Option आ चुका है यहां पर आप सिंपली किसी को भी भी वाई सच करें तो कुछ भी बोलें तो वाई सच हो जाएगा कभी आप गारी चला रहे हो तो आप टाइप 2.5 में जो अपडेट में आई यह चेंजिंग वो है अगर आप यहां पे रुपीस का जो साइन बना हुआ है यह वाला बटन आप दबा के रखे ने उसके इतना भी आपको बैलनस है वो यहां पे खुदी बोल जाएगा फोन तो यहां पे किटना बैलनस आपका बच रहा है कितना बैलनस आपको बच रहा है तो यह काफी हल्फल है तो अगली Celsius जो का भी आपे यहां पो आपको फोटो यहां प की रोल्डर बना जब कर सकते हो यह काफी बaintsिघंज में अच्छा लगा मुझे यहां पर अच्छा रोल और तो यहां पो यहां पो बात करें यहां पे अगले चो यहां पे कुछ चैन्जिंग आई ہے हैजए है तो वह पर valt यहां पे enforाई को यहां पे बात यहां पर अप जाएंगे और यहां पे पिक्चर में जाएं तो यहां पे go to apps में भी आप यहां से जा सकते हैं कि कहां पर यहां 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 पर यहा accept जो है वो खाथी अच्छी तरह से चल रहा है अच्छा है और काफी कुछ यहाँ पयाँ पयागने तो चल्दैनल मतला कर goo लगा है उसके बाद बात करें तो यह काफी फ्लू है अब काफी जदा विसको बोल सकते है tut बाद यहां पर प्ले स्टोर की बात करें जियो प्ले स्टोर की तो जियो एप्स की बात करें तो यहां पर काफी नही नही आप आई है काफी कुछ है यहां पर और काफी मुझे यहां पर चैनल की नही आप आई है और काफी ज्यादा नही नही आप आई है यहां पर बात करें वाट्सएप यहां पे यूट्यूуп की बात करें यूट्यूब की बात करें उसके बाद News18 की बात करें उसके बाद वूट की बात करें वूट भी आफ इंस्टाल करते इभी जियू फ़ोन में तो कफी चैंजिंग खाईए कफी जफेच में पे